दी फार्मा सेकंड एर में हमारा जो सब्जेक्ट है फार्मकॉलोजी आप लोगों को बहुत टिपिकल लगता है है ना बहुत हार्ड लगता है लेकिन जब फाइनल एक्जाम होता है उससे पहले अगर हमें कोई important topics मिल जाएं या कोई best 10 topics मिल जाएं जिससे हम अपनी preparation में और चार चांद लगा सकते हैं तैयारी और बहतर कर सकते हैं तो ऐसे में काफी हमें जो है सुकून मिलता है तो जानेंगे संपून जानकारी आज की इस वीडियो में हलो एवरिवन वलकम बेक टू फार्मिसी इंडिया लाइव हमारा जो सब्जेक्ट है डी फार्म सेकंड एर मे फार्मकोलोजी उसके बेस्ट 10 टॉपिक्स जो आपके फाइनल एक्जाम चाहे किसी भी पर्टिकुलर बोर्ड के हो या यूनिवोस्टी लेवल के हो तो वो आप उनके माध्यम से हम अपनी तयारी और अच्छे से कर सकते हैं तो ऐसे कौन से बेस्ट 10 टॉपिक्स रहने वा पतलब की जो अलग-अलग तरीके से हम अपने शरीर के अंदर दवाईयों को भेज सकते हैं या दवाईयों को ले सकते हैं ठीक है लॉंग कॉश्चंट जो है PCI के लेटेस्न लेवस के according आपके पांच नमबर में आते हैं और अगर मैं बात करूँ शॉट कॉश्चं़ की तो ये आपके PCI के लेटेस्न लेवस की according तीन number का आता है next topic बनता है pharmacokinetic और pharmacokinetic और pharmacokinetic इसका जो basically difference है यह आप कह सकते हैं कि question आ जाता है कि discuss करना है आपको pharmacokinetic क्या होता है pharmacokinetic क्या होता है ठीक है यहाँ पर body ने drug के साथ क्या किया ठीक है और उल्टा करें दूसरा तो drug ने body के साथ क्या किया ठीक है तो ये बिसेकली आपका फार्मको कानेटिक फार्मको डायनेमिक बनता है इससे फार्मकोलोजी के फाइनल एक्जाम में एक कोशन आता है ठीक है most probably आपका ये शॉर्ट कोशन में तीन नंबर में कोशन पूछा जाता है next topic आता है classify करना है अब हमें anti-colinergic agents को आपका basically पूरा एक chapter है इसके रिगार्ड में फार्मकोलोजी में तो वहां से आपका पूरा classification आ सकता है कि anti-colinergic agents को classify कीजिए चौथा topic बनेगा आपका जो एनस AIDS है यानि कि non-steroidal anti-inflammatory drugs उनका classification और उनके pharmacological actions क्या होते हैं मतलब वो जो particular drugs है NS AIDS non-steroidal anti-inflammatory drugs उनका basically काम क्या होता है या कैसे काम करते हैं वो basically आप से उसके रिगार्ड में question आ सकता है पांचवा topic बनता है हमारा कि जो हमारे acetyl coline ठीक है जो हमारे acetyl coline agents होते हैं उनका synthesis कैसे होगा उनकी storage कैसे की जाती है उनका release कैसे होता है उसके रिगार्ड में question पुछा जा सकता है और जो drugs उनके उपर act करती है acetyl coline receptors जो है हमारे acetyl coline receptors उनके उपर जो drugs काम करती है तो उनके रिगार्ड में synthesis, storage और उनका release पुछा जा सकता है तो इसके रिगार्ड में आपका question आ सकता है ये long question में भी आ सकता है और short question में भी आ सकता है next topic बनता है general mechanism of action बताना है local anesthetics का ठीक है जैसे आपका lead के इन होता है लिगनों के इन होते है एटसेटरा तो इनका local anesthetics का general mechanism ये काम क्या है इनका क्यों इने हम इस्तिवाल गड़ते हैं वो आपको बताना है तो इसके regard में एक question आ सकता है next topic कहता है कि classification बताना है हमें और general mechanism of action बताना है benzodiazepine और barbiturates का ठीक है benzodiazepine और barbiturates का general classification यानि कि उनका वर्गी करण और उनका जो एक सामान्य काम है कि काम क्या करते हैं mechanism of action क्या है वो बताना है next topic कहता है classification और general mechanism of action बताना है anti-arrhythmic drugs का ये वो drugs है जब हमारी irregular heartbeats हो जाती है हमारी रिधे गती जो है basically उस वो नियंतरण में नहीं रहती बिगड़ जाती है irregular heartbeats को control करने के लिए जो दवाईयां होती है ठीक करने के लिए manage करने के लिए वो anti-arrhythmic drugs है तो उसका पूरा एक जंदल mechanism of mechanism of action और उसका classification पूछा जा सकता है next topic आता है congestive heart failure क्या होता है वो बताना है और जो एक digoxin drug है हमारा उसका mechanism of action वो काम कैसे करता है उसके regard में आपका question पूछा जा सकता है short question तीन नमबर में इसका question आपको मिलता ही मिलता है ठीक है और last question जो रहे और जो last topic रहेगा mechanism और ADRs क्या होते है penicillin के अब आपके मन में आ जाएगा यह ADR क्या बला आ गई यह है basically A से आपका होता है adverse D से होता है drug और R से होता है reaction ठीक है adverse drug reaction तो यह आपका basically क्या कहलाता है तो यह आपका ADR की full form होती adverse drug reaction तो इससे आपका basically पांच नमबर का question बनता है और कभी कवार तीन number में भी आ जाता है simple गह देते है mechanism of action बता दो penicillin का या इसके adverse drug reactions बता दो penicillin के इस तरीके का भी question आ जाता है तो यह थे best 10 topics pharmacology के लिए जो defarm second year में हमारा subject है final exams की preparation के लिए जो हम अच्छे से score कर पाएं अच्छे नमबर ला पाएं उसके लिए यह best 10 topics रहने वाले हैं आप exam से पहले इनको cover up करते हैं तो काफी अच्छे marks आपके इन कर लेंगे आप defarma second year में हैं अभी तक डाउनलोड नहीं किया pharmacy इंडिया mobile app डाउनलोड कीजिए google play store से उसके माध्यम से आप hard copy में study material को order कर सकते हैं चाहे वो आपके notes हो या फिर वो आपके model papers हो model papers के आपके six set का module मिलेगा क्योंकि six subject हैं defarm second year में हर एक subject का एक module है और हर module के अंदर तीन set का paper मिलेगा आपको जो हिंदी और इंगलेश नहीं कि bilingual language में solve किया गया है बहुती सरल और आशान भाशा में साधी साथ वहाँ पर जब आप सर्च करते हैं defarm second year तो वहाँ पर आपको topic wise notes मिल जाएंगे PCI के latest syllabus के according video lectures मिल जाएंगे bilingual languages में साधी साथ आपको chapter wise model papers मिल जाएंगे universities या आप किसी particular boards के आपको previous papers भी मिल जाएंगे जो practice questions का काम करेंगे इसकी validity एक साल तक रहने वाली है और जो अब इस साल से आपका July September के बीच में आप defarm second year में पास आउट होंगे इस साल तो आपको exit exam देना होगा PCI ने जो आप लागू कर दिया है है ना तो उसकी guidance भी आपको यहाँ पर मिलती रहेगी ठीक है बच्चा लोग आप हमारे साथ various platforms के थूँ जुड सकते हैं सब्सक्राइब कीजिए इसके माध्यम से आप हमारे साथ जुड सकते हैं more amazing videos इसी तरीके की amazing videos आपको मिलती रहेंगी whatsapp number 9389516306 इसको save कीजिए और save करके dp india capital letters में type करके भेज दीजिए आप तक latest d pharma updates मिलते रहेंगे और साथी साथ आपको यहाँ पर exit exam से सम्मंदित हर एक जानकारी प्राप्त होती रहेगी सामने screen पर आपको QR code दिख रहा होगा इसको scan करके आप हमारे telegram channel के थूँ जुड सकते हैं यहाँ पर भी आपको latest updates मिलते रहेंगे और आपको इन सभी platforms के यानि की Instagram, Telegram, WhatsApp और YouTube चैनल इन सबके links नीचे description में दिये गए हैं इनके माद्धिम से आप हमें follow कर सकते हैं इसी तरीके की more amazing videos के लिए बने रहीए pharmacy इंडिया live के साथ